गुड मारिंग, आल अफ यू तो बच्चो, आज हम आप पाट पढ़ेंगे नमक का दरोगा जिसके लेखाख है मुनसिप प्यमचन जी मुनसिप प्यमचन जी का यहां बहुँ चर्चित कहानी है इस कहानी में यथार्थवाद के सांस्वाद आदर्स को भी चित्रित किया गया है इस कहानी में धन के उपर धर्म के जीत को दरसाया गया है यह माना मुल्यों की आस्था जगाने वाली आसावादी कहानी है इसमें धर्म प्रायनता, कर्तब्य निष्ठता, सत्य निष्ठा कुछ सम्मानित किया गया है और पूरे विश्व में इसे दूरलब गुणों के रूप में व्याख्या किया गया है यहां कहानी जो है प्रारम होता है जब से नमक बनाने पर रोक लगा, सरकार के द्वारा रोक लगाया गया तब से एक नया विभाग नमक विभाग बनाया गया इसके दरोगा पत कियों अत्यधिक महत्वपूर माना जाने लगा था और तो और इस पत के लिए वकील भी जो है ललाईत रहा करते थे इस पद को पाने के लिए लग जाया करते थे मुनसिधर भी रोजगार ढूनने के लिए निकलते थे और उनके पितर जो है उन्हें हमेशा हिदायत दिया करते थे कि बेटा नौकरी ऐसे ढूनना जिसमें उपर की आये खुब हो क्योंकि मासिक आये तो पूनिमा चांद के समान होता है जो घटे घटे लुपत हो जाती है परंतु उपर की आमदानी जो है बहता हुआ सुरूत है जिस सदा प्यास बुझती रहती है इस उपदेश को पाकर मुंसी बंसी धर जो है नौकरी ढूड़ने निकल गए थे सौभाग्य से उन्हें नमक विभाग के दरोगा होने का सुवसर मिला जिस दरोगा पद को पाने के लिए सब लालायत हुआ करते थे वह दरोगा का पद जो है सौभाग्य वसी से प्राप्त हुआ यह बाद सुनते ही उनके स्वजने उनके परिवार वाले जो है बहुत खुस हुए लेकिन औरोसी पडोसियों के हिर्दे जो है हिर्दे में यह बाद चुगने लगा कि उसे दरोगा कैसे बनाया गया एक दिन जाड़े का रात था मुंसिधर को अभी यहां यमना नदी के पूल पर आए जाद द नहीं हुआ था लगभग 6 मेहने से 6 मेहने के आसपस हुआ था अपनी कारिया कुसलता और अपनी उत्तम आचरण के कारण ही अप्चरों का मन जो है उन्होंने महूलिया था दरोगा जी की नीन अचानक पुल पर से गाड़ियों की आवाज सुनकर खुली वे हड़बढा कर उठ बैठे और जब बाहरा कर देखा कि बहुत सारे गाड़ियों की लंबी कतार जो है पूल को पाल कर दही है सरनाटा चाय रहा फिर पता चला कि पंडित अलोपी दिन की है जो दाता गंच के निवासी है मौसी जी यह नाम सुनकर चौक पड़े क्योंकि अलोपी दिन जो है उस इलाके के सबसे बड़े प्रतिष्ठित वेपारी थी उनका उठना बैठना जो है अंगरी जो के साथ था उन्होंने पता लगाया कि उन गाड़ियों में नमक ले जाया जा रहा है पंडित जो है पंडित अलोपी दिन अपने सजीले रथ पर अर्धसुप तवस्था में चले जा रहे थे क्यों है समाचर मिला दारोगा जी ने उनके गाड़ियां जो है रोग दी है और वे घाट पर आपको बुला रहे हैं जब यहाँ बात पंडित जी को पता चला तो पंडित जी अलोपी दिन को लच्छमी की सक्ती पर अर्थात अपनी धन की सक्ती पर पूरा भरोसा था वे मानते थे कि नियाएं और नीती तो लच्छमी के खिलों ने हैं आताहा पैसे के सामने सब कुछ बदल जाता है अब निश्चिंत होकर दारोगा के पास पहुँचे और बोले हम प्रम्हनों पर तो आपकी क्रिपा दृष्टी रहनी चाहिए वनसी धर ने सहकारी हुकम सुनाते हुए कहा आपको गिर्पतार किया जाता है पंडित अलोपी दिन ने दरोगा के सामने एक हजार से दो हजार दो हजार से तीन हजार तीन हजार से चार हजार ऐसे करते करते उसके सामने चालीस हज़ार तक रिस्वत की रकम जो है पेसकस की किन्तों वनसीधर का इमान जो है रत्ती भर नहीं जोला तब भी पंडित अलोपी दिन ने दया याचना प्राथना की भीक मांगता रहा आप ऐसा ना करें क्योंकि हमारी ज़ज़ मिट्टे मिल जाएंगी क्योंकि चारोर हमारी प्रतिष्ठा है चारोर हमारा मान सम्मान है लेकिन वनसीधर ने उसकी एकन सुनी और धर्म निधन को पैरो तले कुचल डाला ऐसा प्रतित हो रहा था अर्धात पंडित अलोपी दिन हिरासत में लिए गए अगले दिन हर विक्ति के जबान पर इस घटना की चर्चा थी पंडित जी के वेवार की खूब निंदा हुई बैमान और धश्टचारी अपसरों ने भी उसके निंदा की जब गर्दन जुकाए उलोपी दिन अदालत में पहुँचें तो मानो सारा सहर उन्हें इस हालत में देखने के लिए उमड़ पड़ा हो अदालत में आसपास के लोग पहुँचते रहें सिर्फ इस दिश्य को देखने के लिए अदालत में पहुँचते ही हालत बदल गई यहां के सभी कर्मचारी उनके बिना दाम के गुलाम थे सभी उनके हाथों बिके हुए थे तुरंत हल चल और भागा दोर सुरू हो गया था वकीलों की टीम जो है वकीलों की टीम जो है मिलकर उन्हें बचाने के दाओं पेच खेल रहे थे इदर वनसी धर के पास सत्य और इस पश्ट भाशन भाशन के सिवाए अन्य कोई सस्त्र नहीं था परिणाम स्वरूप यह हुआ कि पक्षपात की ओर न्याले जुक गया सेड़ जी के चर्णों में जुक गया न्याय जो है और डिप्टी मजिस्टियर ने यह लिखा पंडित अलोपे दिन बहुत बड़े आदमी है वे थोड़े से लाब के लिए इतना छोटा काम नहीं कर सकते मुंसी बंसी धर की नमक हलाली ने उनकी बुद्धी को भेष्ट कर दिया है अता उन्हें शाओधान रहना चाहिए यह फैसला सुना कर सारे वकील जो है मुस्कुराने लगे अदालत के मुस्कुराने लगे और सब जो है उचल कूद करने लगे उलोपे दिन मुस्कुराते हुए अदालत से जब बहार निकले तो बंसी धर को समाज ने भी समाज ने जी भर कर अपमानित किया बंसी धर को जीवन का यहाखेजना का नुभा हुआ कि कोई भी सत्य के लिए समर्पित क्यों होना नहीं चाहता है कोई भी सत्य के लिए समर्पित होने को तैयार क्यों नहीं होता है ये बड़ी बड़ी उपाधियां ये चोंगे सब निराधार के योंगे हैं सब्ता भर बाद वनसी धर को नौकरी से निकाल दिया गया घर वालों निया समाचार सुना तो अपना माँ था पीटेने लगे पीता तो बहुत कुरुद हुए माँ और पत्नी भी नराजगी वेक तकी एक सबता हबाद सेट उलोपेदिन वनसीधर के घर पहुँचे और उन्हें आया हुआ देखकर वनसीधर के पिता जी जो है बदकिस्मती और बेटी की बेटे की मुर्खता का रूना रूने लगा उलोपेदिन ने उन्हें ऐसा कहने और करने से रोका और कहा कि आपका बेटा कुल तिलग है पुर्सूं की किरती उज्वल करने वाले संसार में ऐसे कितने धर्म प्राइड मनुस्या है जो धर्म पर अपना सब कुछ अरपन कर सके उन्होंने वनसीधर से कहा किसे खुसामद न समझे आपने मुझे परास्ता कर दिया वनसीधर ने सोचा कि वे उसे अपमानित करने आये हैं पर उन्तु पंडित की बाती सुनकर उनका संदे जो है दूर हो गया और संदे दूर होते ही आप उन्होंने यह भी कहा कि यहापकी उदारता है आग गया दीजे उलोपिदिन ने कहा कि नदी तड़ पर आपने मेरी प्राथना नहीं सुनी लेकिन अब वह प्राथना स्विकार करनी पड़ेगी उसने एक इस्टाम पत्र निकाला और पद स्विकार करने के लिए प्राथना की वनसीधर ने पढ़ा पंडित ने अपनी सारी जैदात का इस्थाई मनेजर जो है छहाजार वारसे के वेतन के अलावा रुजाना खर्च आने जाने का किराया गाड़ी बंगले के सांसां यहां नियत किया गया था वनसीधर ने कापतेश्वर में कहा कि मैं इस उच्चपद के योग्य नहीं हूँ लेकिन ओलिपिदिन ने कहा ऐसे महान कार्य के लिए बड़े अनुभवी मनुस्य क्या हो सकता है ऐसा जब वनसीधर ने कहा तो उलिपिदिन ने भी बात कही कि वनसीधर कलम देते हुए कहा कि मुझे अनुभव विद्वता मर्मग्यता कारे कुशलता की चाह नहीं है पर मात्मा से केवल यही प्राथना है कि वहां आपको सदेव वही नदी के किनारे वाला बेमुर्वत उद्धन कठोर पर उद्धर मनेश्च दरोगा बनाए रखे वनसीधर की आँखे जो है डब डबा गई और वनसीधर की आँखे जो है बहने लगा उन्होंने कापते हुए हाथ से मैनेजरी के कागज पर हस्ताक्षर कर दिये उलुपी दिन ने और उसे अपने गले लगा लिया वास्तों में उलुपी दिन जो है भर्ष्ट अविक्ती था लेकिन वनसीधर के इमानदारी के सामने उसका हिर्दय जो है परिवर्तित हुआ और वनसीधर को सम्मान दिया तो बच्चों ये पाट समाब तो हुआ जन्यवाद